सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग दसवीं कक्षा के साइंस का ऐसा इंपॉर्टेंट vvi objective question को पढ़ने जा रहे हैं जो कि आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप भी दसवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं और आप भी सर matric exam 2023 में देने जा रहे हैं तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए पहला क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। दोस्तों, आज का पहला सवाल क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा होता है। दोस्तों याद रखिएगा, ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो उत्तरदायी गैस होता है वह होता है सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड, जिसमें कार्बन के एक परमाणु और ऑक्सीजन के दो परमाणु मौजूद होते हैं। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 26 को देख लीजिए। दोस्तों अगला सवाल कहता है कि शरीर में भोजन का पचना किस अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है। याद रखिएगा कि शरीर में भोजन का जो पचना है वह उपचयन अभिक्रिया कहलाती है। और भोजन के पाचन में कौन सा अम्ल सहायक होता है, तो वह होता है एच सी एल, जिसका रासायनिक नाम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। इसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 27 को देख लीजिए, कहता है कि कली चुना पर जब जल डाला जाता है तो उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं। आप सभी को मालूम होगा कि जब भी कली चुना पर जल यानी पानी को डाला जाता है तो आग की तरह डबकने लगता है, उसमें क्या होता है कि उष्मा का अवक्षेप प्राप्त होता है। और वैसे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया के समय उष्मा का अवक्षेप प्राप्त होता है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। उसके बाद में अगला सवाल कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। आप सभी को चारों ऑप्शनों को देखकर बताना होगा कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन सा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एच जी यानी हाइड्रोजन, ए यू सोना, ए जी चांदी, आपका यहाँ पे कॉपर जो है वो सबसे ज़्यादा अभिक्रियाशील धातु हो जाएगा। उसके बाद में कहता है कि चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। मैट्रिक एग्जाम पेपर में बहुत ही ज़्यादा बार ये सवाल पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा कि सी ए ओ जिसे हम लोग कैल्शियम ऑक्साइड कहते हैं, यह होता है कली चूना का अनुसूत्र। उसके बाद में ऑप्शन बी में दिया गया सी ए सी एल टू जो है कैल्शियम क्लोराइड। ऑप्शन सी में दिया गया सी ए ओ सी एल टू जिसको विरंजक चूर्ण या ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है। और ऑप्शन डी में दिया गया सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, इसे हम लोग चूना जल कहते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 30 क्या कहता है कि यदि कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तो उसका पीएच मान संभवतः कितना हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, यदि कोई विलयन है जो लाल लिटमस पत्र को क्या करता है जी, नीला कर देता है। और आप सभी को अम्ल, क्षार और लवण वाले चैप्टर में बताया जाता है कि क्षार का काम होता है लाल लिटमस पत्र को नीला कर देना, और क्षार का जो पीएच मान होता है वो सात से लेकर चौदह के बीच में होता है। तो आइए ऑप्शन को देख लेते हैं। ऑप्शन ए में सात से अधिक संख्या ग्यारह भी दिया गया है और दस भी दिया गया है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, ए और बी दोनों। उसके बाद में कहता है कि एल्केन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं। देखिए एल्केन में जो होते हैं वो कार्बन और कार्बन के बीच में इस प्रकार से त्रिआबंध होते हैं, जिसे हम लोग ट्रिपल बॉन्ड कहते हैं। इसमें सहसंयोजक बंधनों की जो संख्या होती है जी वो तीन होती है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा तीन। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन बत्तीस कहता है कि ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है। मैट्रिक एग्जाम पेपर के लिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ग्लूकोज का जो आणविक सूत्र होता है वो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, जिसमें कार्बन के छः परमाणु, हाइड्रोजन के बारह परमाणु और ऑक्सीजन के छः परमाणु मौजूद होते हैं। यहाँ पे मैट्रिक एग्जाम पेपर में ग्लूकोज के जैसा सुक्रोज यानी चीनी का अनुसूत्र पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा चीनी का जो अनुसूत्र होता है वह होता है सी बारह एच बाईस और ओ ग्यारह होता है। इसमें कार्बन के बारह परमाणु, हाइड्रोजन के होते हैं बाईस और ऑक्सीजन के ग्यारह परमाणु मौजूद होते हैं। इसके बाद में अगला सवाल कहता है कि उच्च वसीय अम्लों में सोडियम लवण कहलाते हैं। देखिए उच्च वसीय जो अम्लों के सोडियम जो लवण होते हैं ये साबुन साबुन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं जी दोस्तों? साबुन कहलाते हैं। और साबुन का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C H three C double O N A होता है, याद रखिएगा। उसके बाद में कहता है कि एकल बंधन सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं। मैट्रिक एग्जाम पेपर के लिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि एकल बंधन सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को हम लोग एल्डिहाइड कहते हैं। क्या कहते हैं जी? एल्डिहाइड कहते हैं। लेकिन कई बार मैट्रिक एग्जाम पेपर में पूछा जाता है एकल बंधन ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा ऐसे अल्कोहल कहते हैं। एकल बंधन सी ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग कीटोन कहते हैं। और एकल बंधन सी डबल ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, तो ये भी जान लीजिए, इसे हम लोग अम्ल कहते हैं। यदि आप इतना बात को जान गए तो हंड्रेड परसेंट आपका एक नंबर पक्का हो गया, क्योंकि अभिक्रियाशील मूलक को ज्ञात करने के लिए एक क्वेश्चन आपके एग्जाम पेपर में जरूर पूछे जाते हैं। तो एल्डिहाइड का पूछा जाएगा तो एकल बंधन सी एच ओ हो जाएगा, एल्कोहल का पूछा जाएगा तो एकल बंधन ओ एच हो जाएगा, कीटोन का पूछा जाएगा तो एकल बंधन सी ओ हो जाएगा, अम्ल का पूछा जाएगा तो एकल बंधन सी डबल ओ ओ एच हो जाएगा।
अब अगला सवाल क्वेश्चन पैंतीस को देख लेते हैं, कहता है <clears throat> कि आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाने जा, दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या डॉट डॉट होती है। याद रखिएगा, आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त के बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु संख्या जो है वो घटने लगती है। क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, घटती है। उसके बाद में अगला सवाल कहता है कि निम्नलिखित तत्वों के उसके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाइए। यहाँ पे कुछ तत्व दिए गए हैं, उसको बढ़ती हुई धातु गुण के आधार पर सजाना है, तो उसको हम लोग इस प्रकार से सजा सकते हैं। सबसे पहले एल आई यानी लिथियम हो जाएगा, उसके बाद में बी ई यानी बेरिलियम हो जाएगा, उसके बाद में सी यानी कार्बन हो जाएगा, उसके बाद में ओ यानी ऑक्सीजन, बाद में होगा एफ यानी फ्लोरीन। तो इस प्रकार का ऑप्शन ऑप्शन बी में दिया गया है, अतः क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अब चलिए अगला सवाल क्वेश्चन सैंतीस को देख लेते हैं। क्वेश्चन सैंतीस कहता है कि सिलिकॉन क्या है। आपसे पूछा गया है कि सिलिकॉन जो है वो क्या है, धातु है, उपधातु है या फिर अधातु है। याद रखिएगा कार्बन अधातु होते हैं, लेकिन वहीं पे सिलिकॉन जिसका संकेतिक चिन्ह एस बी होता है, जी ई यानी जर्मेनियम, ये भी आपका उपधातु होते हैं। तो ज़्यादातर मैट्रिक के एग्जाम पेपर में पूछे जाने वाले उपधातु है सिलिकॉन, दूसरा होते हैं जर्मेनियम। यह क्या है दोस्तों, तो यह एक उपधातु है। अगला सवाल क्वेश्चन अड़तीस कहता है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत धनात्मक तत्व है। आप सभी को बताना होगा कि कौन सा तत्व है जो विद्युत धनात्मक है। देखिए फास्फोरस, क्लोरीन और आपका कार्बन तो कभी नहीं होते हैं, लेकिन एन ए जिसका संकेतिक चिन्ह है, जिसका लैटिन नेम नाइट्रियम यानी सोडियम होता है, यह आपका विद्युत धनात्मक तत्व है। उसके बाद में कहता है कि टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, इसे भी भी लगा लीजिए क्योंकि ये सवाल आपके मैट्रिक एग्जाम पेपर में पूछे जा सकते हैं। याद रखिएगा काजीरंगा जो आपका जैविक उद्यान है, नहीं चिड़ियाघर है, ये भी आपका उत्तराखंड में है और यहीं पे टिहरी बांध का निर्माण भी किया गया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा। अगला सवाल कहता है कि निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं। याद रखिएगा पोटेशियम और कैल्शियम, याद रहे सॉरी सोडियम और पोटेशियम को किरोसिन तेल के अंदर डुबा कर रखते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये भी बनते हैं, दो नंबर में पूछे जाते हैं कि क्या कारण है कि सोडियम और पोटेशियम को किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं। आसान शब्दों में आंसर लिखिएगा कि सोडियम और पोटेशियम का ज्वलन ताप काफ़ी ही निम्न होता है, जो कमरे के समान ताप पर ही जलने लगता है। दूसरी ओर सोडियम और पोटेशियम किरोसिन तेल में अविलय होता है, यानी ये विलित नहीं होता है। दूसरी ओर सोडियम और पोटेशियम किरोसिन तेल के साथ अभिक्रिया भी नहीं करता है। यही कारण है कि सोडियम और पोटेशियम को किरोसिन तेल के अंदर डुबा कर रखते हैं, ये भी याद रखिएगा।
चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर इकतालीस को देखते हैं। कहता है कि अपमार्जक से बनाए जाते हैं, यानी अपमार्जक से कौन कौन से वस्तु बनाए जाते हैं? तो इसे सर्फ एक्सल भी बनाए जाते हैं, शैम्पू और इजी सर्फ भी बनाए जाते हैं। अतः क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा, इनमें से सभी। अगला सवाल क्वेश्चन बयालीस कहता है कि सौर सेल में किसका उपयोग होता है? दोस्तों आप सभी को बता दें कि सौर सेल में उपधातु का उपयोग किया जाता है और उपधातु ये चार ऑप्शन में कौन सा है? तो आपका सिलिकॉन है। क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा सिलिकॉन। तो इसके बाद में कहता है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं किया जाता है? काफ़ी ही ज़्यादा मज़ेदार सवाल है। आपको बताना होगा कि कौन ऐसा ईंधन है जिसका जो इस्तेमाल है वो खाना बनाने में नहीं किया जाता है। देखिए कोयला पर भी खाना बनता है, बायो गैस पर भी बनता है और एलपीजी यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, द्रवीय पेट्रोलियम गैस पर भी खाना बनता है। लेकिन सीएनजी जिसे हम लोग कार्बन नाइट्रोजन गैस कहते हैं, इस पे आपका खाना नहीं बनाया जा सकता है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। अब अगला सवाल क्वेश्चन चौवालीस को देख लीजिए, two C U two C U plus O two यानी कॉपर को जब ऑक्सीजन गैस के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो ये आपका कॉपर ऑक्साइड बनाता है। यह किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो इसमें ऑक्सीजन का ऑक्सीकरण हो रहा है, इसलिए इसे हम लोग ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा, ऑक्सीकरण अभिक्रिया। और इसके बाद में कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक संतुलित नहीं है, सॉरी कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, चारों ऑप्शन को देखकर बताना होगा कि कौन सा ऑप्शन है जो संतुलित नहीं है। देखिए संतुलित है या नहीं है, एक सवाल हंड्रेड परसेंट यहाँ से बनाए जाते हैं। कैसे पहचानिएगा कि आपका संतुलित समीकरण है या नहीं है, तो उसका आसान तरीका बता देते हैं। देखिए आपको यहाँ पे परमाणु संख्या काउंट करना रहता है। यहाँ पे हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं तो इधर भी आपको हाइड्रोजन के दो परमाणु चाहिए। क्लोरीन के दो परमाणु हैं तो यहाँ पे भी आपको क्लोरीन के दो परमाणु होनी चाहिए। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तो टू एच सी एल दिया गया है, इसका मतलब दो हाइड्रोजन और दो क्लोरीन, तो आपका इसमें परमाणु की संख्या तो बराबर है, तो ये तो आपका संतुलित है। हमें तो पता करना है संतुलित नहीं होने वाला। ऑप्शन बी में देखेंगे तो N N O three O का होल ट्वाइस है, यानी नाइट्रोजन तीन दूनी छः है, ऑक्सीजन छः है, लेकिन यहाँ पे देखिएगा तो नाइट्रोजन आपका एक ही दिख रहा है। ऑक्सीजन पाँच होना चाहिए तो ऑक्सीजन यहाँ पे दो यहाँ पे दिख रहा है, दो यहाँ पे, और ऑक्सीजन तो पाँच है, लेकिन नाइट्रोजन की संख्या बराबर नहीं है, इसलिए आपका ये समीकरण संतुलित नहीं है। ऑप्शन सी को देखिएगा तो two H two plus O two यानी टू एच टू, यह भी आपका संतुलित है, ये भी आपका संतुलित है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा।
अब चलिए अगला सवाल क्वेश्चन छियालीस पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन छियालीस कहता है कि उदासीन जल का पीएच मान क्या होता है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। कितना होता है जी? तो सात से कम होता है। उसके बाद में क्षारीय विलयन का जो पीएच मान होता है वो सात से अधिक होता है, है ना। और यदि उदासीन विलयन का पीएच मान पूछा जाएगा तो सात के ये आपका बराबर होते हैं, याद रखिएगा। तो कहता है कि उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है, तो ये सात हो जाएगा। यदि क्षारीय पूछता तो सात से ऊपर हो जाता, अम्लीय पूछता तो सात से कम हो जाता। अब अगला सवाल कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा दुर्बल अम्ल है। आप सभी को बताना होगा कि दुर्बल अम्ल कौन सा है। तो ऑप्शन सी को देख लीजिए, C H three C double O H, यही आपका दुर्बल अम्ल हो जाएगा। अगला सवाल कहता है कि क्रायोलाइट अयस्क है। देखिए क्रायोलाइट किसका होता है, तो एल्युमिनियम के तीन अयस्क होते हैं, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, सीडराइट और कोरंडम क्रायोलाइट, ये सभी आपका एल्युमिनियम का अयस्क होते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पे ए एल यानी एल्युमिनियम का हो जाएगा, जिसका परमाणु संख्या तेरह, तो वहीं पे परमाणु द्रव्यमान सत्ताईस होते हैं, ये भी याद रखिएगा। अब अगला सवाल कहता है कि पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होती है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि पोटेशियम का संकेतिक चिन्ह के होता है, इसका लैटिन नेम कैलियम होता है, इसकी परमाणु संख्या होते हैं उन्नीस और इसका परमाणु द्रव्यमान होते हैं उनचालीस, याद रखिएगा। तो कहता है पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी होगी जी, तो उन्नीस हो जाएगी। फिर कहता है कि फार्मिक अम्ल का I U P A C name यानी यूपेक नेम क्या होता है, un union pure applied chemistry जो नेम होता है ये क्या होता है। देखिए फार्मिक अम्ल को हम लोग मेथनोइक अम्ल भी कहते हैं और ये जो अम्ल होता है ये चींटी के डंक में पाया जाता है। सवाल यहाँ पे ये भी बनते हैं कि चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो याद रखिएगा मेथनोइक अम्ल यानी फॉर्मिक अम्ल। तो इस प्रकार से आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा क्वेश्चन नंबर पच्चीस से लेकर साइंस का क्वेश्चन नंबर पचास तक का ऐसा इंपोर्टेंट vvi objective question जो कि आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के दृष्टिकोण से काफ़ी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। आशा करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए होंगे तो हमारे इस YouTube channel math and magic tips को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि ऐसे ही आने वाली हर दसवीं कक्षा का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो आप सभी को मिल सके और आप हमारे द्वारा बनाए गए तमाम वीवीआई क्वेश्चन का वीडियो सबसे पहले देख सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए वीवीआई क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।